हेलो प्रेंट्स, वेलकम टू गोर मेडिजब इन परमीशन 3.0 प्रेंट्स निन नोटिफिकेशन आउट हुआ है भारत इलेक्ट्रोनिक्स लिमिटीड की तरफे तो चलिए इस जोग का बाट डिटेल्स जाते हों डिटेल्स जाने के लिए आपके इस वीडियो में continue बेने रहना होगा तापि आप इस जोग का बाट सारचे डिटेल्स में जान पाएं इस जोग के लिए क्या क्वारिफिकेशन होना चाहिए क्या अरिजल लिमीट होना चाहिए इस जो में किस तरह से सलेक्षन ले सकते हैं और आप इस फ़म को कब से कब तक आप लाइक कर सकते हैं तो इसका बाट सारच ची डिसकर्स करेंगे इसके लिए आपके इस वीडियो को पूरा देखना होगा तो इसले डिसकर्सन स्टार्ट कर है नेम पोस्ट ट्रेनिंग इंजिनियर नमबर ओ विकन फिज इफ पोस्ट में अनरजब के लिए 32 है इड़वस के लिए 9 है ओबीफी के लिए 21 विकन फिजी एफी के लिए 12 विकन फिजी इस टी के लिए फिक विकन फिजी इफ पोस्ट में फर्स्ट यर में फेलिरी 30,000 पर मत दिया जाएगा फिकेंट यर में 35,000 पर मत दिया जाएगा थर्ड यर में 40,000 पर मत दिया जाएगा अपरेज लिमिट 8 फाल तक के कंडिडेट्स इफ पोस्ट को अपलाई कर फिकते हैं Next Post, Project Engineer में Unreserved के लिए 29 बेकन्वीजी, EWF के लिए 56 बेकन्वीजी, OVF के लिए 19 बेकन्वीजी, FV केले 11 बेकन्वीजी, SD के लिए 5 बेकन्वीजी इफ पोस्ट में 1st year में failure 40,000 दिया जाएगा 2nd year में 45,000 दिया जाएगा 3rd year में 50,000 पर नद दिया जाएगा 4th year में 55,000 पर नद दिया जाएगा Upper age limit 32 year तक के candidate इफ पोस्ट को apply कर फ़कते हैं Posting कपले बेंगलूर होगा Each relaxation FVSD के कंटिडेट को 5 यर तक का रिलेक्सेशन दिया जाएगा OVC के कंटिडेट को 3 यर तक का रिलेक्सेशन दिया जाएगा PWBD को 10 यर तक का रिलेक्सेशन दिया जाएगा Engagement and Anarchist का Terms Project Engineer में minimum 3 यर के period के लिए इंगेज किया जाएगा जिफको further 1 यर के लिए एक्स्टेंड किया जाएगा First year में Convalidated Renumeration 40,000 पर मत दिया जाएगा Second year में 45,000 पर मत दिया जाएगा Third year में 50,000 पर मत दिया जाएगा Fourth year में 55,000 पर मत दिया जाएगा Trainee Engineer में minimum 2 यर के लिए इंगेज किया जाएगा जिफको further 1 यर के लिए एक्स्टेंड किया जाएगा Convalidated Remuneration First year में 30,000 पर मत दिया जाएगा Second year में 35,000 पर मत दिया जाएगा Third year में 40,000 पर मत दिया जाएगा Qualification B.F.E. Engineer या B.E. B. Tech Engineering में Minimum 4 यर का full-time qualification होने चाएगा Electronics या Electronics and Communication या Electronics and Telecommunication या Telecommunication या Communication या Mechanical या Electrical या Electrical and Electronics Computer and Finds Computer Finds Engineering Computer Finds and Engineering में Minimum Percentage General OPC EWS के लिए 55% Aggregate Marks होने चाहिए सभी Famister को मिलागर के F.E. HD. P.W.B.D. Candidates Path होने चाहिए Post-Qualification Experience Trainee Engineer के लिए Industrial Experience Minimum Fixment का होने चाहिए Project Engineer के लिए Qualification Industrial Experience Minimum 2 Year का होने चाहिए Falcon Proofies इसमें Falcon Return Test और Interview के तुरो किया जाएगा Return Test 85 Marks का Carry करेगा 85 marks में किसी भी तरह का negative marks का बाउट mention नहीं किया गया है notification में ओके return test जो candidates clear कर लेते हैं वो candidates को interview के लिए बुलाए जाएगा general EWF OBC को return test and interview में minimum 35% अफकोर करना है FV HD PWD को minimum 30% अफकोर करना है return test and interview कपलेफ बेंगलूरू होगा आप इस्पूम को बेल के fight में जाके apply कर फिकते हैं application fee project engineer के लिए जेंडर EWF OBC candidates को 472 रुपीज पे करने होंगी जिसमें application fee 400 है plus 18% GST charge है trainee engineer के लिए जेंडर EWF OBC candidates को 177 रुपीज पे करने होंगी जिसमें application fee 150 plus 18% GST charge है ओकी FV HD PWPD candidates को fee में shoot दिया जाएगा ये फ़रे डुकुमेंट्स के दुवारा upload किये जाने चाहिए FFL fee FFE 10th standard marks card and valid documents is a proof of date of birth qualification ka फर्टिफिकेट all famisters ka marks card और consolidated marks card FGPA Convergent documents अगर कोई भी categories जिफे बिलोंग करते हैं तो cast certificate तो ये सारे documents आपको upload करने होंगे आप यहाँ फे देख सकते हैं ये फ्रेंट्स general instructions आप इसको read कर लिजिए टाकि phone को apply करते समय किसी भी तरह का e-phone न रही जो ओकी आप इस phone को 38-2022 तक apply कर सकते हैं तो ये हो फ्रेंट्स इस job का बाउट सारा चेज के लिए रहो गया होगा हावीबर किसी भी तरह का doubt रहता है देन आप comment कर सकते हैं और अगर आप इस phone को apply करने के लिए प्रेंट्स अगर आप इस चैनल पर फर्स टाइम विजिट के हैं तब तक लिए जय ही जय भारत